बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर जेट एयरलाइंस की है, जिस पर लगातार संकट बढ़ाता चला आ रहा है, क्योंकि एयर जेट जेट एयरलाइंस की लगातार विमानों की उड़ानें रद्द करती जा रही हैं, क्योंकि पट्टी का किराया न भरने के कारण एयरलाइंस कंपनी jet airways की सभी फ्लाइटों की उड़ानें लगभग 90 प्रतिशत उड़ानें रद्द कर दी गई हैं, जिससे यात्रियों की हालत काफ़ी गंभीर बताई जा रही है और बहुत ही परेशान है यात्री एयरपोर्ट पर, क्योंकि विमानों के उड़ान लगातार रद्द किए जा रहे हैं। अगर बात की जाए तो सोमवार को jet airways की दो और विमान खड़े कर दिए गए, क्योंकि कारण ये बताया जा रहा है कि पट्टे के लिए किस विमानों का किराया नहीं चुकाया जा गया है। इस तरह अब तक कंपनी की कुल 25 विमान परिचालन से बाहर हो चुके हैं, जो उसके कुल बेड़े का करीब 20 प्रतिशत है। शेयर बाजार को तो दी जानकारी के में कंपनी ने बताया है कि भारी नकदी संकट की वजह से विमानों का किराया नहीं चुकाए जाने के चलते दो और विमान खड़े हो गए हैं, जिसके कारण यात्रियों को काफ़ी तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। जब यात्री एयरपोर्ट पर आते हैं तब उन्हें पता चलता है कि विमान को कैंसिल कर दिया गया है। अक्सर यात्री एजेंसी से टिकट निकाल लेते हैं, जिसके कारण उन्हें कुछ पता नहीं चलता। मुंबई से दिल्ली जाने वाल, वाला विमान अभी तक नहीं आया, जिसके कारण सुबह से ही यात्री काफ़ी परेशान हैं। यात्रियों को कोई संतोषपूर्ण जवाब भी नहीं दिया जा रहा है। jet airways के कर्मचारियों का कहना है कि वो इस संबंध में कुछ नहीं बोल सकते।
कि भाई कल से नहीं फ्लाइट बंद हो रहा है क्या है? न्यूज में दिया ऐसा मतलब क्या सब आदमी न्यूज देखता है। और अभी हम लोग को अगर दूसरा फ्लाइट हम लोग लेता है, समझो ये लोग ये लोग के बदले हम लोग को नौ सौ हजार पाउंड का फ्लाइट है, कौन देगा हम लोग को बीटी उसका ये? और यहाँ से हम लोग गुजरात से आए, कोई किधर से आता है, गुजरात से आए हम लोग,
कहाँ से कहाँ जा रहे हैं?
ये लंदन। अच्छा कंफर्म।